देखो बच्चों हमने अभी जब चेप्टर शुरू किया था तो आपको पढ़ाया था चर और आचर ये चर और आचर मैंने पढ़ाया था ये तुम लोगोंने पढ़ा था कि जो A से लेकर के Z तक के लेटर है वो सबी आचर कहलाते हैं या वैरियबल कहलाते हैं लेकिन जितनी भी गिंती की संख्याएं हैं क्या बोला मैंने उल्टा बोला क्या A से Z तक जो होते हैं वो चर कहलाते हैं मतलब variable चर ये जितनी भी गिंती की संख्याएं हैं 1 से लेकर के अनंता के इंफिनिटी तक वो सभी अचर कहलाते हैं मतलब constant कहलाते हैं बबारा हो गया लेकिन जब हम चर पदों का गुड़ा करते हैं तो उसी कंडीशन में इस तरह से नहीं होता है और हमारी यही क्या है मुख्य प्रॉब्लम है आज आपका जो चैप्टर 2.5 सुरू होगा उसमें इसका भरपूर इस्तेमाल हुआ है तो इस कारण से मैं आपको प प्यार से जिनको पढ़ना है सीखना है वो कलास छोड़के नहीं जाएंगे कम से कम आधा गंटा देखेंगे उन्हीं लगेगा कि बहुत कुछ सीख रहें और जिनको केवल यूटूब पे खोजना बेटा वो टालते रहें उनको कोई भी रोकने वाला नहीं यह बताओ अग यह सराज सिंग एक गंटा पढ़ाई करवाते हो जिसमें से आधा गंटा ही चलती है अच्छा आधा गंटा का होता है बेटा तुमारे जैसे लोगों की वज़ा सही तो समस्या आया ना क्योंकि तुम सुनते तो हो नहीं हो बिलकुल कुछ नहीं सुनते हो ना समस्या यह है चलो कर लोगे सभी ठीक है तो यह चीज अगर तुम कर लोगे तो अब दूसरे का जबाब दो क्या तुम इसको भी कर लोगे यक्स प्लस टू और यक्स प्लस थ्री क्या इसको भी कर लोगे देखो समझो यहां पर यह सब हमें करना है कलाफ नाइन्थ में अगर हम हैं तो हमें यह आना चाहिए हमारी यह बुक में है मतलब तुम समझ रहे हो ना चलो देखो तो कैसे करेंगे इसको थोड़ा सा इसका कंसेप्ट है आप लोग सीख लो यहां से समझ लो बिटा इसका अंसर बता दो अगर आप लोगों को आ रहा है तो गुडा करना है multiple कर लो सरबेस पांडे रूद्र परताब यहां से समझो यहां से समझो बियथा जैसे अगर हमने लिखा हमें क्या-क्या चीखनाया अभी जो उसके बारें बात करें Aw up यह कि इसे बोलते है को 2 2 इसे बोलते है आज गातांको क्या बोलते मैं बताव आप लोग इंग्लिस बता ना इसकी देखो जैसे मान लो मैंने लिखा 4 x का isquire अगर मैं तुमसे पूछ हूँ कि बेटा इसमें यक्स का isquire का गुडांग क्या है तो क्या होगा यक्स के isquire का गुडांग क्या है तो क्या होगा बता बुझे लेकिन अगर मैं तुमसे पूछूँ कि बचवा यह बताओ राजा कि 13 यक्स यहाँ पर घाद जो है पांच है मतलब पांच है इस पर है चुरकी पर तो इस पर घाद क्या होगी बताओ सोच के बताओ सभी जल्दी से सभी बच्चे बताओ यहाँ से समझो देखो जो हमारा यह वरियेबल है जैसे हमने कहा यक्स स्कॉार का गुडांग क्या होगा तो यक्स स्कॉार का गुडांग यहाँ पर बताओ चार है जो यक्स स्कॉार के साथ में है वो क्या है वो गुडांग है इसमें अगर हम बात करें यक्स की घात 5 का गुडांग तो क्या है इसमें यक्स की घात 5 का गुडांग है वो 13 है में है उसके वो क्या है गुडांक है कोफिसियंट है गुडांक और घातांक ठीक है कोई दिक्कत किसी को नहीं ना तो आप समझ गए घातांक ठीक है ओके नो प्राब्लम चलो तो बिटा जो घातांक होता है इसे इक्सपोनेंट बोलते हैं क्या बोलते हैं इक्सपोनेंट बोलते हैं ठीक है तो आप यह समझ गए अब हमें मतलब की चीज समझना है बहुत ही प्यार से समझो एकदम एक एक पॉइंट समझो तो जब हम मल्टीपल करते हैं तो गुड़ा करने पर घाते जुड़ जाती है अगर सभी जो चर है वो समान है तब इस बात को याद रखना ठीक है गुड़ा करने पर घाते जुड़ जाती है अगर च गुड़ा करेंगे तो कितनी घात आएगी मुझे यह बताओ जल्दी से सभी बच्चे बताओ अंकुस राज कितना आएगा अगर इसका गुड़ा करोगे तो घात कितनी आएगी यह कुश्चन में बताऊंगा अभी सब इस टाइप का मैं सब बताऊंगा लेकिन पहले तुम क अगर को जाओ कुछ किनारे मुझे क्या है कि इसका कौनों आंसर ना बताएगा कि अभी तक और 3 कितना हो जाएगा 11, यह 11 होगा, देखो कुछ लोगों को confusion है, उनको यह confusion है, जो 10 बता रहे हैं, अधिकांस 10 बता रहे हैं, उनको यह लग रहा है कि चचा यह तो 5 है, और यह 2 है, और यह 3 है, क्यों भाई, तुम्हें यह लग रहा है न, मतलब ही तुमको गरीब दिख र जिसके छोटा-छोटा बार है, उसको चटाहा मान लिएक, उसके बार है नुगेगा कभी, जिसके छोटा-छोटा भी है, कल इतना-इतना हो जाएगा, वो भी तेरे नाम जारेगा, तो इसकी भले कोई घात नहीं है, लेकिन वो 1 मानी जाती है, याद रखना, हमेशा 1 मानी जाती है ठीक है समझ गए ना तो इसकी घात भी वन है बिटा तो यह भी वन जोड़ोगे चाहे इधर उधर कहीं भी जोड़ो इससे कोई मतलब नहीं है ठीक है कुक बित मीना जी बहुत-बहुत थंक्यू आपको लेकिन विचार करेंगे आपकी बातों पर यह कौन है प्रियंका पीबियर स्टडी भाई जो लोग बोल रहे हैं इनको बला करिए वाटसप यादो जी प्रियंका पीबियर स्टडी नाम से कोई आया है उसे बला करिए आप बला करिए देखो हमें न लगाओ इसमें हाँ चलो तो कितना हो जाएगा यक्स की घाते ही ले बन हो जाएगा ठीक है यह समझ गए न सभी यह चीज यहां से आपको क्लियर होना चाहिए मुझे लग रहा वीडियो कुछ गड़बड कर रहा है क्या गड़बड करेगा तो बताना तो बेटा यह हो गया आपका अगर हम इसी करम में आपसे एक और सवाल पूछें की बताओ तीन यक्स का गात वन इन्टू तीन यक्स और इनुटू यह फोर्टिफाइट यक्स का पांच और इन्टू यक्स इसमें मुझे बताओ कितनी घात आएगी सबी बच्चे घात बताओ हिमानसु बर्मा जी बताइए कितनी घात आएगी हिमानसु बर्मा इसकी घातांग कितनी होगी फाइनल में अच्छा एक बाद बताओ इसमें मैं अगर तुमसे पूछूं कि यक्स की घात पांच यक्स की घात पांच का गुडांग क्या है यक्स की घात 5 का गुडांग क्या है तो कुछ लोगों को तो अभी यक्स की घात 5 दिखी नहीं रहा है यक्स की घात 5 कहीं दिखाई नहीं पड़ रहा है देखो यह में 1 घात है यह में कुछ नहीं 1 है इसमें 5 है यह नहीं यहां है तो यक्स की घात 5 का जो गुडांक है बेटा वो का है हां 45 है क्या है 45 है इसका गुडांक तो अगर हम इन सब का multiple करेंगे तो बच्चवा देखो 3 का 3 में हो जाएगा और फिर 9 का 45 में हो जाएगा तो फाइनल में कितना आएगा नो पचे 45 और नो चोग 36 चार चालिस और चार चावालिस ठीक है इतना कोई दिक्कत नहीं न नो का गुडा कर लो भाई 9 पचे 45 हांसिल चार नो चोग 36 अब यह 36 चार चालिस है तो होगा यक्स की घाते देखो वन और यह वन टू फाइब सेबन और यह 372-1 8 I am 405 यक्स की घाताटार है लिख लो सभी वीडियों में थोड़ा बहुत mistेख हो रहा मुझे लग रहा थोड़ा हैं कर रहे का यह बताना अगर थोड़ा हैं गों करेगा तो बिल्कुल टेंसन मत लेना तुम ठीक है प्रिंस स्रीवास्तो पढ़ लो बेटा पढ़ लो 405 आएगा 45 आएगा नो पचे पैतालीस हांसिल चार नो चोग शतिस चार चार ठीक है अब यहां पर समझो अगला यह तो तुम समझ गए अब मैं जीसमें जादा नहीं जलाने वाला हूं क्योंकि तुम लोग यह कहते हो आगे नहीं बढ़ा रहे हो बहुत देरे पढ़ा आ रहे हो तो मैं बहुत तेंशन मतलो मैं बहुत पढ़ाओंगा तेंशन मतलो है सुनो कल तो टेस्ट है ना कल सटर्डे को टेस्ट है बेटा 200 रुपए का इनाम रहेगा कल काक्छा नौ में जो चार से अधिक कुश्चन कर लेगा दस में से चार कर लेगा उसे 200 रुपए मिलेंगे जैसे अब की बा आजय पाल बेटा यहीं चलता है कलास यूटूब पर चलता है ठीक है चैनल सब्सक्राइब कर लो बस चलेगा इसमें क्या करते हैं भाईया बीच में पलफ लगाए न तो पहले यक्स को पकड़के इस यक्स में गुड़ा करते हैं बेटा तो थोड़ा स्टेप बाई स्टे प्लस यक्स कवन में तेह एक्स हो जाएगा यह आपका आंसर आ गया ठीक है क्या आ गया आंसर आ गया कि अमिद पटेल आया कुछ समझ में नाभ्या जी पढ़ाई ओडाई हो रही कि नहीं हम बंटी सिंग बेटा पढ़ लो हां पढ़ लो कि पीवियार स्टड़ी एप में बिल्कुल क्लास होती है वर्तिकाजी बिल्कुल होती है कि होती है क्लास बहुत सारी क्लास होती है कि यह समझ गए इसको मैं मिटा रहा हूं इसक्रीन साट ले लिए हो सभी चलो कि देखो बच्चा अब यहां से तुम समझो यह तो एक छोटा फथा अभी दो पद का दो पद वाले में गुड़ा करना पड़ेगा आपके 2.5 में देखो तो दिया है तो आज मैं तुमको उसके लिए तयार कर रहा हूं ठीक है आज मैं तयार कर रहा हूं तुमें उसके लिए देखो जैसे अगर मैंने कहा कि यक्स का इसक्वायर इसका गुड़ा करना बेटा के हमें करना है यक्स का इसक्वायर इसका गुड़ा करना है यक्स प्लस 5 में आप लोग मुझे आंसर बता दो इसका जल्दी से कितना आएगा चलो कितना आएगा मुझे इसका आंसर बता दो तब हम माने कि यहां तुम्हें आ रहा है किसी को आ रहा है यह स्टडी चैनल बेटा तुम पढ़ लो पढ़ लो नहीं तुम्हारे नुपर सब गिरेगा पढ़ लो जल्दी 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 करो इसको बलाग करो भाई यह स्टडी चैनल नाम से कमेंट आ रहा है तुरंद बलाग करो ना लाएक कहीं का इडियेट एक लोग का कमेंट करे जा रहा नाम लेले के बार-बार तुरंद बलाग करो इसे चलो अब हो गया बंटी सिंग तुमें मुझे नहीं लगता तुम CRPF में हो नहीं नहीं मुझे लग नहीं रहा कि CRPF में हो बहुत ही इंजत के साथ मैं इन लोगों से बात करता हूं जो हमारे देश की सेवा में लगे हैं लेकिन आपके कमेंट से नहीं लग रहा है देखिए यहां पर समझिए यक्स स्कॉायर का यक्स में गुड़ा करोगे तो भाई यक्स का स्कॉायर इंटू एक्स यह इतना हो जाएगा बीच में प्लस का साइन लगेगा यक्स का स्कॉायर इंटू किस में हो जाएगा फाइप में यह आपका बनेगा structure इस तरह का आपका धाचा बनेगा ठीक है तो बच्चा अब क्या करोगे बाबू यहां से समझो अब मैं ही हेडिंग चाहे मिटा दूं उससे कोई मतलब है नहीं यक्स का घात दो है इसका घात एक है तो बैया यह फाइनल में घात हो जाएगी तीन ठीक है और पांच का जब गुड़ा करोगे बेटा देखो घात से कोई मतलब है नहीं इस तरह का गुड़ा जो है वह घातांक में नहीं होता है गुड़ांक में होता है किसमें होता है आई जाएगी लेकिन अभी पॉसिबल नहीं है अभी ये कलास फिर दो घंटे की अप्लीकेशन के अंदर ही पॉसिबल है यूटूब पे अभी नहीं पॉसिबल है चलाएंगे भविस्व में लेकिन अगर अभी पढ़ना है तो आप अप्लीकेशन में चले जाओ पी वी एर स्टडी एप में हाँ चलो तो यह हो गया अब यहां से एक चीज समझना है कि यक सी स्क्वाइर का गुड़ा पांच में करेंगे तो क्या होगा अखिर यह बहुत इंपॉर्टन फैक्ट है यादो जी आपको पानी पीना है आपको कहीं पानी नहीं मिल रहा है दुनिया सुक गई है अभी बहुत पानी है दुनिया में चलो देखो इसका गुड़ांग कितना है पहले कोई बताए इस चचा का गुड़ांग क्या है इसका गुड़ांग क्या है जल्दी बताओ इसके क्योंन सहाए 고양 Nazi ज कि फाइनल में आपको जाएगगा पाँच खाइग मैं तो यह अपका यह आपका इतना फाइनल हो गया, इसके आगे इसमें कुछ नहीं होने माला है। अच्छा मुझे एक बात यह बताओ, इसमें कौन-कौन जान रहा है कि यह दोनों जुड जाएगा। बोलो यास या नो, अगर आपको लग रहा है कि यह दोनों जुड जाएगा तो बोलो यास, और अगर लग रहा है कि नहीं जुड़ेगा तो बोलो नो, जल्दी से कमेंट करो बिल्कुल भी देर नहीं करना, तूरंत करो भाई, बाबु देखो बिल्कुल देर नहीं करो, ऐसे मज़ा नहीं आ रही दिल मत थोड़ो जल्दी से बताओ चलो देखो अब जो लोग बोल रहे हैं कि यह जुड जाएगा यहां से समझ लो यह दोनों नहीं जुड़ेगा नहीं जुड़ेगा कभी देखे हो सेर के साथ बकरी की साधी हो जाए बताओ देखे हो हां सेर के साथ बकरी की साधी हो जाए देखे हो नहीं देखे हो न कुत्ता के स इनसान की तो बात ही अलग है, इनसान की तो धरम अलग होना चाहिए, जाती अलग होने चाहिए तब होती है, मतलब एक के होना चाहिए बाकि कानून और नियम और संभिधान के अकार्डिंग तो कुछ भी हो हर कोई किसी भी काष्ट या धर्म में कर सकता है बस 18 साल का होना चाहिए तो लेकिन वो मैं क्यों बता रहा हूँ यहां भी इसमें से दो रूल लागू होता है दो रूल लागू होता है पहला पहला इनकी काष्ट एक होनी चाहिए काष्ट का मतलब यह एक ही प्रकार की एक ही जाती के चर होने चाहिए यानि अगर इसमें यक्स है तो इसमें भी यक्स ही होने चाहिए बाकिया और कुछ नहीं होना चाहिए ठीक है समझ रहो ना तो यानि ऐसे समझ लो अब तुम ऐसे समझ जाओगे तो बहुत अच्छे समझ में आ जाएगा पैला नंबर जैसे आपके अगर इस सिस्टम में बात करें तो धर्म एक होना चाहिए तो इन में क्या भाया इन में चर एक होना चाहिए ठीक है देखो यहां से समझो दोनों बहुत मस्त समझ में आगा बूलोगे नहीं कभी दूसरा क्या होना चाहिए एक हमारे इस देश समाज में साधी करने के लिए दर्म एक होना चाहिए जाती एक होनी चाहिए मतलब नार्मली जो सामाजीक लोग मानते हैं त इसमें क्या होना चाहिए चर बराबर होना चाहिए और घात बराबर होना चाहिए समझ गए ना कब इनको जोड़ने के लिए ये तब जूड़ेंगे जब इनका नंबर एक चर बराबर हो नंबर दो घात बराबर हो जैसे तुम देखो न, माले दो लोग का धर्म एक है, एक लोग क्या है, पटेल जी है, एक लोग पांडे जी है, भई पटेल और पांडे दोनों हो गए धर्म तो एक हिंदू हो गए, लेकिन उनकी जाती अलग-अलग है, तो इसलिए क्या होगा, इस समाज सो भी कार नहीं करे है, लेकिन इनकी घातें अलग-अलग हैं, बच्चा, इनके जाती अलग-अलग है, घाते कैसे अलग हैं, एमें देखो, तीन घातें में दूँ घातें, तो यह जुड़ेगा नहीं, एक और एक जामपल देख लो, एक और एक जामपल देख लो, देखो, हमारी कोशिस यह हो दो होता प्लस ये पांच एक्स की घात दो होता अब ये जुड़ जाता अब ये जुड़ जाता कैसे इनकी घात दो है इनकी घात क्या है दो है तो घात से कोई मतलब नहीं है जुड़ता है तो गुड़ांक जुड़ता है गुड़ा होता है तो गुड़ांक का गुड़ा होत कि जोडने पर घात में कोई परकार का फरक नहीं पड़ता है, जोडने पर घात में कोई फरक नहीं पड़ता है, जितनी घात रहती हमेशा उतनी ही रहती है, लेकिन गुड़ा करने पर घाते जुड़ जाती है, याद रखना, अगर कहीं दो भी, दो बेरियबल्स को, सुरी य रहती हैं लेकिन अगर उनका गुड़ा कर रहे हो तो घाते जुड़ जाती है यह 1999 का एक्जामपल नहीं है कि यह आज का एक्जामपल है आज का समाज सो भीकार नहीं करता है देखते हो लोग मार देते हैं अगर कोई कर लेता है साथ हो यह अगला कौन कर रहा भई टाइम आउट अगला कौन कर रहा है यह मिस्टर यह PBR स्टेडी लाहबाद से और कौन कर रहा है क्या नाम पीतेंद्र जी आप कर रहे हो क्या बोलो जल्दी हाँ कमेंट देख रहे हो क्या आप कि चलो तो यह हो गे आप लोग कर लोगे अब है आप कमेंट करेंगें सुब हम सिंग को अटाइए देखो यहां से समझो आगे क्या है समझना यहां समझो अब मुझे आप लोग बताओगे यक्स प्लस वन का यक्स प्लस वन में मल्टिपल करना है यह दिया गया है ठीक है चलो बोलो जल्दी बोलो हुआ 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 है चलो ठीक है सब कुछ मस चल रहा है आधी तिरपाथी देखो यहां से समझो बेटा समझो यहां से इनका मल्टिपल करना है आप मुझे आगे बढ़ाना यह आपके 2.5 एक्सरसाइज में दिया है इक्सरसाइज 2.5 में दिया यह कहीं अलग से नहीं है यह चैप्टर का है आपके पढ़लो मैं बता रहा हूं रुख जाओ तुमको मैं किताब खुलवा देता हूं एक मिनट बेटा देखो सर्बसमिकाओं का गुड़ा करना है न ठीक है पहले हम तुम्हें लांग बिदी सि टेंडर तरीका है पहले उनको समझो बड़ी इमानदारी से समझो मैं कमेंट देखूंगा तो पागल हो जाओंगा मर जाओ तुम लोग कमेंट में अब और क्या बोलूं आत्मा से यह आवाज निकल रही न देखो यक्स का क्या करेंगे पहले इस यक्स को पकड़ेंगे और इसमें दोनों में बारी बारी गुड़ा करेंगे समझो तो यक्स का मल्टीपल बेटा यक्स में करोगे तो फाइनल में यह आपका बन जाएगा यक्स इंटू यक्स ठीक है इस यक्स का मल्टीपल मैंने यक्स में कर लिया अब मेरा ये काम हो गया खतम अब ये सीधा सीधा इसके लिए हो गया ठीक है? अब बीच में कौन सा साइन है? देखो यहां भी पलस है, यहां भी पलस है तो यहां पे तुम क्या लगाओगे? पलफ लगाओगे लेकिन तुम्हें चिन यह देखना है अब इसी यक्स का गुड़ा इस दो में करोगे तो यह दो गुड़े यक्स होगा या फिर यक्स गुड़े दो होगा ठीक है? या फिर क्या होगा? यक्स गुड़े दो होगा ठीक है? यह हमने यक्स को पकड़के इसमें दोनों में गुड़ा कर दिया क्या किया? यक्स को पकड़के दोनों में गुड़ा कर दिया अब तुम समझो यहां से और कुछ यहां से समझो यह हो गया अब देखो हमें यह वन पकड़ना है इस से इन में दोनों में गुड़ा करना है यह चीज समझो थोड़ा बहुत आसान नहीं है बेटा अगर समझ लोगे तो अच्छी बात है बहुत आसान है नहीं समझोगे तो कभी life में समझ में ना आएगा यह समझ लो यह बहुत आसान नहीं है जितना तुम लोग chatting पेटिंग करे जा रहे हो ना कभी आने वालों नहीं है अब यहां पर प्लस one का multiple करो पहले x में तो one का yaks में करोगे तो one into yaks हो जाएगा ठीक है सिर्प चिन्न लगा के लिख दो बाकी काम बाद में करना तो one into yaks हो जाएगा फिर बीच में देखो प्लस है तो प्लस और two का one में करोगे या one का two में करोगे तो one into two हो जाएगा यह आपकी पूरी परकिरिया है जो मैंने यहां तक लिखा हुआ है ठीक है कुक बिथ मीना मैं तुम्हें कितनी बार बताओं कुक बिथ मीना तुम पांच गंटे भी पढ़ सकती हो या पढ़ सकते हो हाँ उसमें जाके ज्वाइन कर लो समझ में आए ना बात बस्मैं भी यही बता रहरा हूं आप समझ force चलो अब एक सका करोगे तो एक सकुआर हो जाएगा प्लस दो का एक स्वाएर q2 006 008 यहक्स का वन में करो बैटा एक हो को दो का यह में करो जाएगा लेकिन यह धूनम भी जूड़ेगा तो कैसर प्लस का혁 स्कॉरएर एक कि यह आप fine वाना अंसर हो गया है मतलब आपके गुड़न खंड यह दोनों थे और आपका फाइनल आंसर यह आया अच्छा एक बात बताओ क्या आप जानते हो क्या आप जानते हो अगर इसके गुड़नखंड करेंगे तो यह आएगा जानते हो कि नहीं बोलो क्या आप जानते हो कि अगर हम इसका गुड़नखंड करें तो यह दोनों आएगा सभी बच्चे बोलो हां चले आगे अभी से कर लोगे न सभी चलो अगले कोश्चन पर आगे चलते हैं वर्तिका जी नंबर इस स्क्रीन पर चल रहा है न कैसे जोईन करें क्या करें उस पर संपर करो उस पर संपर करो दिन में सब बताएंगे चलो अब मुझे एक क्यूश्चन और बताओ बिटा एक ठी और बताओ च्छोटा सा अगर हम तुम्हें कहें कि यक्स का तीन और ये यक्स प्लस वन इसका गुड़ा करो तो कितना आएगा कोई मुझे बताएगा कितना आएगा रेनु चोधरी जी बताइए कितना आएगा आएगा कुछ भी आएगा कोशिस कर लो एक बार देखो मैं बता रहा हूं समझो यहां से सभी बच्चे यहां से समझो अब हम उतना बड़ा इस्टप नहीं करेंगे जितना पहली बार किये थे अब इसे हम थोड़ा जल्दी में पूरा करेंगे ठीक है थोड़ा जल्दी में आउचए संहा अब यहां से सब्यागद साल को मजा नहीं आ रही बिल्कुल भी मजा नहीं आ यहां आ रही जान लो तुम लाइक तो करनी रहे हो जितने लोग जुड़े हो उसमें आधा भी लोग नहीं है form जल्दी सभी बच्चे सेसन को तुरंद लाइक करो देर मत करो एक को सिकेंड की बहुत जल्दी करो मनोज सिंग बेटा करें नहीं हो तुम हुआ हिमान्सू पीवियर स्टडी एडिटर आप वाट्साप कर रिपलाई कर दीजिए निवेदन है अगर आप खाली है तो ठीक है आप कमेंट के पीछे मत पढ़िए पीवियर स्टडी एडिटर आप कमेंट कर रिपलाई और वाट्साप कर रिपलाई कर दीजिए अगर खाली है तो कमेंट क कि पीछे मत पढ़िए क्योंकि यह आपकी सुनने वाले नहीं है यह आपकी सुनने वाले नहीं है देखो अब मैं इस पर चलता हूँ भाई सभी चल्दी सेशन को लाइक करो अगर अगली कलास भी तुम्हें पढ़ना है तो नहीं पढ़ना है तो कोई बात ही नहीं इसमें यक्स का मल्टिपल करोगे बिटा यक्स में तो बाबू आपका ये हो जाएगा यक्स का स्क्वायर ठीक है फिर प्लस का साइन लगाओगे क्यों क्योंकि हम यक्स का यक्स में करने के बाद अब इस पार आएंगे वन में और वन के पहले प्लस है इसलिए यहां फिर प्लफ लगाओगे अब यक्स का multiple one में करोगे बेटा तो ये यक्स हो जाएगा इतना ठीक है हमने यक्स को पकड़ा इन दोनों में गुड़ा कर लिया अब हम ये तीन को पकड़ेंगे इन दोनों में गुड़ा कर लेंगे तो तीन को पकड़के यक्स में गुड़ा करोगे तीन के पहले प्लस है तो यह हो जाएगा प्लस तीन यक्स अब तीन को पकड़के one में multiple करोगे बिटा तो one के पहले plus है तीन के पहले भी plus है इसलिए यह πलस हो जाएगा तीन का एक में करोगे तो तीन हो जाएगा यह आपका क्या है यह आपका system है बहुत ही आसान है इस तरह से क्या है बहुत ही आसान है है ना तो final आपका ये हो जाएगा यक्स का square pounds यह 3 और 1 यक्स हुझड जाएगा Home तो यह 4 यक्स हो जाएगा और यह आपका 3 का ऐसे 3 रह जाएगा है ना कितना आसान लो आसान है की नहीं आसान है की नहीं बैटा रभबी संकर तुम इतना नाम बदलते हो ना तुम्हारी बहुत सारी IT Vlog है, समझ रही उना? तुम क्यों बदलते हो भाई, क्या मिलता तुम्हें? क्यों? तुम्हारा मतलब क्या है, चाहते है क्या हो तुम Question No.6 यहां से समझो, सबको समझ में आ रहा है ना? अब देखो आगे, आप लोग मुझे इसका आंसर बताओगे, मैं नहीं बताने वाला हूँ अब exercise 2.5 का पहला question है, एक मिनट रुख जा, रुख जा बाई, 2.5 का पहला question exercise 2.5 का पहला question x plus 4 and x plus 10 x plus 4 and x plus 10 this question, इसका मुझे जबाब दो, castle भी बच्चे मुझे जबाब दो iska चलो जल्दी बताओ कितना एयगा, if we say बहुत जल्दी करो look at इसका answer मुझे जल्दी से बतातौ जिनको नहीं आ रहा वो न लिखे यन अहॉआ जिनको नहीं आ रहा वो लिखके कमेंट करें यन ओनू जल्दी करो जिनको आ रहा वह आंशर बता हो कि जल्दी करो भयर देको बहुत टाइम नहीं है सन्दीप कुमार बेटा जबाब दो लग रहा है तेज से न चलो अभिलास नरेस हरिकेस बलराज प्रेमचंद मनोज बच्चा नरेस तुम क्यों न कर पाओगे क्योंकि तुम बहुत चैटिंग करते हो न तुम्हें पढ़ना तो है नहीं हेलो प्रियंक कैसी हो पूजा भ Gothic क्या कर रही हो तुम तुमको तुसिर्फ इतना ही करना विए तुम्हारा कमेंट्ट रोज देखता हूं ऐसी बाद नहीं है लेकिन मैं फिर भी देखता हूं कि तुम कितना करते हो कब तक कर तो थे qe29 पॉल रहा हूं तो केरा नहीं फिर यक्स का मुल्टिपल जब मैंने यक्स में कर लिया तो यक्स का स्कॉयर हो गया अब यक्स का गुड़ा हम करेंगे 10 में भाई यक्स का एक बार इस एक्स में कर लिया आप 10 में करेंगे दोनों में बारी बारी करते हैं न तो 10 में करेंगे बच्चा तो यह 10x हो जाएगा इस तरह से हमारा आधा काम पूरा हो गया आधा काम पूरा हो गया हमने यक्स को पकड़के इन दोनों में गुड़ा कर दिया अब हम ये प्लस फूर लेंगे फूर फूर का मल्टीपल इस यक्स में करेंगे बिटा तो ये फूर एक्स और फिर इसी 4 का मल्टीपल इस 10 में करेंगे तो यह हो जाएगा 4 दामा 40 बस इतना ही करना है ठीक है? सबको समझ में आ रहे ना तो बिल्कुल प्यार से देखो जिसको ना समझ में आएगा बता देना मैं फिर बताऊंगा अलग तरीके से टेंसन मत ले ना तुम बस के वल देखना बस जाना नहीं चलो 10 एक्स का गुड़ा 4 एक्स में करेंगे बिटा यह हो जाएगा 14 एक्स और प्लस यह 40 वैसे एक वैसे जुड़ जाएगा यह आपका हो गया अंसर यह आपका एक्सरसाइज 2.5 का कॉर्शें नंबर था एक्सराइज 2.5 कॉर्शें नंबर फ़स्ट का पहला पार्ट अधिया 1.1 परस्नावली 2.5 फरस्नावली 2.5 एंपरस्न संख्या पहला का पहला शंदीब कुमर सोनु गे्मिंग इस पानी को पीने से कुछ हो नहीं रहा मुझे लग रहा है बुझ तो रही नहीं है पता नहीं क्यों क्या पीना इसे देखो समझो ये तुम लोग कर लोगे अब इसी में का बुक का दूसरा पार्ट एक्स प्लस एट एंड एक्स माइनस टेन इसका मल्टिपल करो कितना होगा कोई बताये है नहीं वन देखो बहुत जल्दी-जल्दी कर्वा दे तबो नहीं मजह आती है बहुत धिरे-दिरे पढ़ाया तब नहीं मजह आती है रहू ले आदो बिटा चलेगा सब चलेगा परिसान नह रहो चलो देखो वागे समझो इन का भी कर लेंगे वाज से यहां particular देना हो जाएगा तो फोड़ा सार आलग हो जाएगा फीकर से किन tão देख़ो हमाइन में करो फाईनल में तो यहां हो गयार का स्कायर हो जाएगा और यहक्स का multiple 10 में करोगे तो minus ध्यान रहे यह plus में है यह minus में है तो minus का 10x आएगा यह बात मत भोलना तुम हमने x को पकड़ करके इन दोनों में गुड़ा कर दिया बारी-बारी हमने इस one पद को पकड़ा इन दोनों में कर दिया अब यह plus का 8 पकड़ेंगे प्लस है पहले तो प्लस 8 का मल्टिपल जब यक्स में करेंगे बिटा तो 8 x होगा मैंने वही लिखा है अब इस 8 यानि 8 का गुड़ा 10 में करेंगे यह 10 माइनस में है यह प्लस में है तो प्लस माइनस हमेशा माइनस होता है तो यह क्या हो जाएगा 10,88 यह आपका फाइनल हो गया ठीक है यह क्या हो गया आपका फाइनल हो गया अब बच्चा यह यक्स का स्क्वाइर ऐसे ही रहेगा यह आपका माइनस का 10 यक्स यह प्लस का आर्ट यक्स एक प्लस एक माइनस से घट जाएगा तो माइनस का दो यक्स आएगा तुम कहोगे माइनस का चिन क्यों लगेगा तो देखो बेटा माइनस का चिन इसलिए लगेगा क्योंकि माइनस वाली गिंती बड़ी है जो गिंती बड़ी होगी चिन उसी का लगता है अगर ये प्लस दस एक्स होता ये माइनस आठ एक्स होता यहां पे चिन प्लस का लगता ठीक है यहां पे क्या लगता प्लस का चिन लगता लेकिन दस बड़ा है और इसकी चिन माइनस है दस के पहले आठ छोटा है आठ के पहले प्लस है तो जो बड़ा होता चिन उसी का लगता है यह माइनस असी ऐसे उतर जाएगा बस हो गया आपका जिम्हेधारी होती यार क्लास को लाई के जरूर किया करो और दोस्तों में सेयर करना तो बिलकुल ना भूलो हां चलो आगे बढ़ते हैं ठीक है तो इस तरह के सारे सवाल तुम कर लोगे अब मैं तुम्हें कुछ important fact बताने वाला हूँ जो तुम्हें समझने लाइक है देखो यहां पर समझो बेटा important fact में क्या है वो चीज समझ लो यहां से और एक चीज में तुम्हें और भी बता दूं क्या कल आप लोगों की दिन में कलास होने वाली है बहुत बड़ी कलास कि सही रहेगा कि नहीं कल दिन में आपकी बहुत बड़ी कलास होने 12 वजेसे 12 बचे से किम से कम 4 वजे तक किला सोगी objectively मैंथ का बिलकुल सुरु से पढ़ा जाया प्राइजय बीमा छार बजे तक फीर Yok गज़ा ना कल दुपार में 12 बज़े से चार बज़े तक अभी कोई जाएगा नहीं तो पढ़ाई हो रही है 12 बज़े से 4 बज़े तक चाहे जब आना तुम शुरू से जुड़ोगे तो अच्छा रहेगा कल 12 बज़े से 4 बज़े तक देखो बेटा यहां से समझो और आगे आगे क्या समझना में बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्ट है समझो देखो अगर पांच का गुड़ा करोगे बेटा प्लस 3 में तो यह बताओ मुझे कितना आएगा इसका अंसर सभी इमानदारी से बताना अगर पांच का गुड़ा प्लस 3 में करोगे तो क्या आएगा इसका आंसर तो 15 आएगा लेकिन यहां पर मुख्य बात है जो वो चिन कौन सा आएगा चिन कौन सा आएगा तो बेटा अगर दोनों प्लस प्लस है तो हमेशा चिन प्लस में ही आता ह यह मैं चिन का कांसेब्ट बता रहा हूं यहां से सीख लो चिन का कांसेब्ट अगर यह प्लस है कि पांचे लिखो हूर यह माइनस है का तो क्या आएगा जड़ा सोचो आप लोग क्या आएगा स्क्राइब अगर एक पलस हमेंस तो चिन हमेंसा माइनस आएगा याद रखना कि माइनस ऌt लेकिन सोचो अगर पहिला वाला माइनस हो जाता है अगर दूसरा वाला फ्लस हो जाती है निमिस तब के यह था यह मैंस कि दोनों मेंसे कोहि थे अगर प्लस हुआ और कोई माइनस हुआ दोनों अलग अगर हुए तो हमेसा माइनस ही आएगा और कहीं दोनों नलायक हो जाए तब यह प्लस हो जाएगा यहां से हमें यह निसकर्स मिलता है यह निसकर्स निकलता है बेटा कि दोनों चिन अगर समान है तो पलस होता है अगर दोनों चिन समान है तो पलस होता है अगर इसमें कोई भी अलग है तो हमेशा उत्तर माइनस में आता है यह चिन का कांसेप्ट है तुम्हें सीखने के लिए बताया हूँ बाकी यहां 15 से कोई मतलब नहीं है समझ रहो ना सभी भाई समझ रहो ना चलो अब हम concept वाले थोड़े थोड़े कुछ सवाल पूछेंगे आप लोग उसका मुझे जबाब दो फिर हम आगे बढ़ते हैं ठीक है concept वाले थोड़े थोड़े सवाल आप लोग बताओ अब चैप्टर खतम कर दें क्या चाहते हो कि सभी बच्चे नाइंथ वाले अभी और पढ़ोगे कि नहीं बंद करें अभी और पढ़ोगे कि बंद करें देखो जो चट पटा रहें कमेंट नहीं कर पारे बेटा वो चैनल सब्सक्राइब नहीं करें चैनल सब्सक्राइब नहीं करोगे तो तुम कमेंट नहीं कर पाऊगे तो चैनल लाइक और सब्सक्राइब जरूर करो तो यह हो गए आपका तीन पार्ट हो गया इसके आगे मैं तुमें कुछ और बता आँ हां कल टे mapped हो गा ठीक है टेस्ट तो साम को साथ बजए होगा ना जो चार गंटे का live होगा ऑखल दूपार में बारा बजए से होगा वह साम को 4 बजए तक और टेस्ट तो साम को साथ बज़े होगा तेस्ट तो साम को साथ बज़े होगा देखो जो सुरू से पढ़ रहे हैं वो लोग नहीं परेसान है बेटा इसका चौथा बड़ा खतरनाक है ये पार्ट देख लो पहले तुम चौथा पार्ट y का square plus 3 बटा 2 और y का square minus 3 बटा 2 y का square minus 3 बटा 2 ये क्या है ये आपस में गुड़ा करना इनको क्या करना है बच्चा इनको आपस में multiple करना है यहां से तुम तरीका सीख लो बेटा तरीका सीख लो यहां से अब इनका भी वैसे ही गुड़ा करना है लेकिन यहां पर एक चीज बन रहा है वह कौन सा चीज बन रहा है यहां पर एक सूत्र बन रहा है सूत्र लेकिन लगेगा क्या सूत्र तब बनता जब ये कुछ धंका होता तब यहां पर डंक मुझे लगनी रहा है आप विरक बता उजिए इसको चल जाएगा क्या ये हो जाएगा कर लोगे कि नहीं आई देको फारम फारमूला बनेगा काई में हो जाएगा कि नहीं कामल कि सूर को बला करो भाई कमल किस और को बला करो इसे, जल्दी बला करो इसे देखो बिटा, अगर मैं बोलूँ हूँ कि ये a प्लस b हो गया, ये a माइनस b हो गया, हाँ बन जाएगा, देखो, समझो यहाँ पे देखो, अगर इसको a मानो, इसको b मानो, मान लो अगर देखो, बन जाएगा माना y square बराबर a और 3 बटा दूई बराबर b तो पिटा यह बन जाएगा आपका a plus b और a minus b तो final में a का square minus b का square क्यों भाई साब यह होगा न बाबू तो इधर लाके मान रख दो na a का square का मतलब a का square का मतलब y का square यह y का square का square minus b का square मतलब 3 बटा 2 का square तो final में हो जाएगा बाबू आपका y का घाच 4 minus 3 तरिक का 9 9 बटा 4 y का घाच 4 आएगा ठीक है सबको समझ में आ रहा है ना हरी केश जी समझ में आ रहा है आभा तिर पाठी आरा समझ में ठीक है अभी हमारी कोशिस होगी रात के 9 बजे भी तुम्हारा रिवीजन करवा दिया जाएगा रात के 9 बजे भी एक लाइब होगा उसमें भी पढ़ लेना ठीक है ठीक है ना बच्चा चलो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके रखो तुम्हें बहुत सारी कलासे मिलेंगी कि सच्ची बता रहा हूं बोलने में बहुत एनर्जी जाती है आदमी पागल हो जाए बोलते बोलते कुछ खाव आके आता हूं का हाँ जाए खाव आके आए का तुम लोग पढ़ते रहो और आमसे सही रहेगा कि नहीं मुझे पता है तुम कईसे पढ़ोगे तब तक चलो देखो आगे हमारे कुष्चन का आंसर ने दिया भाईया इतने लोग है मैं आंसरे देंगा तो फिर होई गया आंसरे देता रहूंगा अगला कुष्चन जो है उसका आंसर सभी कर लोगे हां हां टेस्ट होगा कल कल टेस्ट होगा सुभेरे साथ बजे तुम लोग आना चलो देखो आगे अगला कुष्चन है यहां से देखो इसका पाचिमा पार्ट देखो यह कह रहा है तीन माइनस दूएक्स और तीन प्लस दूएक्स इसका अंसर कर लोगे पिर सुथ के बाद आपका पहला सब खतम हो गया इसका कर लेना आपका पहला खतम हो जाएगा और आज का जो कलास है वो मैं खतम करूंगा लेकिन अभी ऐसे नहीं खतम करने वाला पहले इसका जबाब दो जल्दी बताओ इसको तो बताओ फटँप उसके बाद एख त्या और बता देखो ये सारे चीज तुमें आने चाहिए अगर तुम्हें यह नहीं आ रहा है तो समझ लो तुम गड़बड हो रहे हो इसका अंसर बताओ मुझे इसका अंसर बताओ अगले वाले का अंसर इन्टू यक्स अपान फाइव इन्टू यक्स की घाथ फाइव और एके घाथ तीन इसका आंसर कितना हैगा दूसरे वाले का बताओ कितना हैगा कमल की सोर बटा समझ में आ रहा है नितिन गुपता आदी पिरपाठी बताइए कितना हैगा बहुत ही सिंपल सा है इसका देखो मल्टिपल करेंगे यह रखो खोपड़ी पर उपर की तरफ या नीचे की तरफ है फाइनल में अगर हम इसको दिखाएँ तो यह ऐसे बन जायेगा ऐसे बनेगा ना तो उपर का जो तो गहात गात नीचे में चार गहात है इससे माललों एक प्रृकार से घट जाता है अगर मैं बताओं तो इसे समझो अकर किको डील में समंझो इसे तक एगर मैं फोड़ा सा ज्यादा है जिक दो देखो ऐसे भका यह daug सब्सक्राइब यह नीचे एक्स को चार हो जाएगा है मारकर देखो मेरा भी गया है तोड़ा सा रुख जाओ तोड़ा से रुक जाओ स्याही भर लेता हूं कितना आएगा इसमें रामचकि बिंद्र बताइए कितना आएगा कि जल्दी बताओ कि अब्ले निकल जाओ को मेरी बैझती करवा रहे हैं कितना आएगा जल्दी बताओ आगा अब कर लग सब्लक्र मただ क्षस्लार वाहरुप।Beat कर लोगे ना सभी चलो ठीक है देखो बच्चा उसमें यक्स का स्क्वाइर से जो दो घात है वो कम हो जाएगी हां जो घात कम हो जाएगी न अभि लास का उत्तर आ रहा, बिजय कुमार, बहुत अच्छे बिजय जी सही है, गोपी चंद, उजमा का भी सही है, बूजा कुमारी, ठीक है बैया यह औऀसे हो जाएगा, x का स्कोयर का मतलब यक्स गुर्ड एक्स x की घाच 4 का मतलब है, x गुडा-x, गुडा-x, गुडा-yक्स यह इसका मतलब है थोड़ा पोश्ट मादम करने पे समझ में आरा है तो बेटा 1-x से 1-x, दूसरे x से दूसरा x फाइनल में ऊपर एक बचा होगा कुछ नहीं है तो और नीचे दो ठी एक्स बचा है मतलब एक्स का स्क्वायर तो यह आपका अंसर हो गया यह थोड़ा सा डीटियल में ले जाने के बाद समझ में आता है ठीक है अच्छा इसका अंसर का आएगा चचा है में देखो जीरो है एक जीरो है ना बाकी सब गुड़ा है न तो यह सब बरबाद हो जाएगा केवल एक्स आएगा क्यूं क्योंकि इसमें एक नलायक निकल गया बस इतने था इसमें और कुछ नहीं था मीरा समझ में आ रहा है नीरज चलो तो मैं मिठा देता हूं इसे आप लोग यह सब कर लोगे न अच्छा एक बात बताओ मुझे क्या आपको कलास का टाइम पता है हां सबी बच्चों को कलास का टाइम पता है कि कलास कितना बज़े ह होती है कि कलास रोज साम को साथ बज़े होती है कितना बज़े होती है बेटा साम को साथ बज़े होती है कि बंद करा जाए कि मुझे लग रहा है अब मन नहीं लग रहा ना तुम लोग का मन नहीं लग रहा है न अष्या सर्मिका वाला कुछ करवा देता हूं थोड़ा रुको कि हाँ थे हाँ हाँ रुक जा रुक जा चाचा रुक जा सूत्र लिखो शूत्र इंपॉर्टेंट र्याद कर्के आना नहीं करें तो कल से पड़ेगी लिखो ए प्लस बी का होली स्कॉयर चलो बताओ क्या होगा यह कोई बताए मुझे क्या आएगा अभी कुछ लोग ज्यादा छटकेंगे जब मैं बताऊंगा तो कहेंगे या मुझे आ रहा है आ रहा है कितना आएगा बताओ देखो समझो क्यों बेटा यहाँ पे आपका यह काई स्कॉयर प्لस यह अब्रस यह ब्रस प्लस चुन ऑन बी आ और लिका है लिए वाट कुछ लोग होको पहले भी को लिख सकते हैं ब्रस इसमें कोई समस्य कॉछ नहीं दोनों सही हो इना दोनों सही है अगर तूँभाلف यहां दोनों सही ह चाहे तुम इसको लिखो, चाहे उसको लिखो, बीच में इसमें R लिख सकते हो, RR, R का मतलब दोनों से ही, जो माइनस वाला होता बेटा, ये ऐसे होता, A का स्कॉायर माइनस, नहीं, पहले सिस्टम से लिखते हैं, ये B का स्कॉायर ऐसे ही रहेगा, ये माइनस होता है, ठीक ह यानि हमारा जो दो वाला है यह माइनस होता बाकि इन दोनों में यह प्लस होता याद रखना चिन्द का कंफ्यूजन बच्चों को अक्सर हो जाता है बहुत हो जाता है तो बिटा चाहे इसको ऐसे लिखो या फिर इसे अथवा ऐसे भी लिख सकते हो एका स्कॉयर माइनस दो सब्सक्राइबी और प्लस बी का स्कॉयर इसे तुम ऐसे भी लिख सकते हो यह दोनों तरीका क्या है सही है ठीक है यह फर्मूले बहुत इंपॉर्टेंट है राजा याद करके रखना बाभू हम एक्टी छोटा सा पर फर्मूला है यक्स का स्कॉयर माइनस वाई का स्कॉयर यह आपका हो जाता है यक्स माइनस वाई एंड यक्स प्लस वाई इसको चाहे तुम ऐसे लिखो या तुम इसको पहले लिख दो यक्स प्लस वाई एंड एक्स माइनस वाई यह दोनों सही है अलग अलग जगह तुम्हें अलग अलग तरह से मिल जाएगा तो तुम यह मत कह यह सब सही है जैसे कान पकड़ के इधर से खींच रहें इसे तो दात निकल जा रहा है नवैसे अगर आप इसको इधर से चलो, सभी बच्चे कलास को लाइक करो, बाबु देखो ऐसे मज़ा नहीं आ रही ठीक है, तुम लोग समझते नहीं हो मेरे दिल की बाते हैं, जल्दी से लाइक करो देर ना करो, जिम्मेदारी समझो अपनी और हम लोग आगे बढ़ते चलें, ठीक है, इसमें एक सर्वसमिका होती है बेटा, जब हम लोग समी करण बनाते हैं, एकस प्लस ए और एकस प्लस बी वाली, इसको भी लिख लो, एकस प्लस ए और एकस प्लस बी, जब हम लोग समी करण बनाते हैं, तो ये सर्वसमिका लगती है, जिसमें आपका ये प्लस होता है, और ये एकस प्लस बी इंट हैं यह सभी सर्वसमिकाएं हैं लिखो जल दी से सावन राज बेटा पढ़ लो पढ़ लो कि सबको समझ में आया ना किसी को कोई परिशानी है रानी नहीं न बच्चा और सूत्र लिखो आगे अगली सर्वसमिका लिखो बेटा यक्स प्लस वाई का होलं क्यूब यह सब याद करोगे तो अच्छी बात है नहीं करोगे तो तुम जानो तुम्हारा काम हॉं है याक्स क्यूब प्लस वाइ क्यूब प्लस थ्री एबी सरे कि यू है यहा क्ष्टे मतलब यक्ष कायी और यह यकलत वाई नगे कि गुरुजी है तो एबय लिखे यह यहां तुम कुछ भी लिख सकते हो यहां भी तुम एकश क्ने हो यहां तुम्हें चुवाल सूत्र समझो बस इनके जो बरीबल से हैं आप बदल सकते हो है ना समझ में आ रहा है कि नहीं BLP म्यूजिक राजस्थानी पढ़ा नहीं जा रहा है जादा हो रहा है ना ठीक है मैं बंद कर दे रहा हूं फार्मूला लिख लो थोड़ा बहुत बंद कर दे रहा हूं परिसान न रहो मैंने सोचा था एक घंटा पढ़ाया जाएगा एक घंटा से कम नहीं होना चाहिए आज पूरा पूरा मैंने एक घंटे पूरा किया है ना इनका स्क्रीन साथ लेलो मैं हट गया हूं स्क्रीन साथ लेलो मैं हट गया हूं चलो फोटो की चाने के लिए खड़ा था कौनों गधा खिचबे नवायत नदेर तब गजब बैच जती है चलो देखो अच्छा है सुनो एक काम करना आप लोग जिनके घर में दो मोबाइल होगी जैसे आप पढ़ रहे हो ऐसे लाइब ना आप दूसरी मोबाइल से उसका रिकार्ड करना इसक्रीन जैसे मालो तुम इस मोबाइल में पढ़ रहे हो तो दूसरी मोबाइल से ऐसे रिकार्ड करना औ तो आज आप लोग इसे जरूर करना जितने बच्चे जुड़ें अगर 10 बच्चे भी करते हैं उन्हें प्रीमियम कलास दिया जाएगा आप लगभग की लोगों के घर में दो मॉवाइल होगी मामी चाचा बैया दीदी मांग लो किसी का हां उसमें इसे रिकार्ड कर लो तो नीचे जो नंबर चल रहा है उससे रिकार्ड करवा लो मालो तुम बैटके पढ़ रहे हो मोबाइल में दिख रहा है ऐसे टेबल पे तो कह दो भाईया चाचा चाची भाईया भाभी क्यों ही रिकार्ड करते पीछे से कि तुम भी दिखो तुम भी दिखोगे और बहतर होगा है ना कैसे बैठके पढ़ रहे हो लेकिन कपड़ा पढ़ा पढ़ा पैने रहे ना चड़ी पाइन के मत बैठना बेचती निया करवाना कि हमारे इस्टूडेंट आइसे हैं मतलब पाइन लेना चलो समझ रहे हो ना ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि आनलाइन कलास है तो आनलाइन में कभी-कभी ऐसा हो जाता है तो नीचे जो नंबर चल रहा है आप उसी नंबर पर वाट्सप पर भेजना आप सभी को प्रीमियम कलास दिया जाएगा पेड़ वाली कलास जो भी बच अभी अभी बनवालो तुरंद अभी मैं पढ़ा रहा हूं ना आगे चलो तो बच्चा ये इतने फार्मूले हो गए माइनस वाला लिख लो देखो मजा ना लो भाई देखो मैं आकिकत बता रहा हूं क्योंकि जो बच्चे घर में बढ़ते हैं गर्मी का महीना है कोई नही ठीक अच्छा है को यक्स माइनस वाई ौल क्यूब जल्दी आगे लिखो फार्मूला लिखो फटपट इसमें सब माइनस होता है x cube minus y cube और minus 3xy और x minus y ये सुटर याद रहने चाहिए तिक है याद रहने चाहिए चलो जल्दी करो मुझे लगता है मैंने सारे जितने भी इसमें formula थे मैंने बनवा लिया देखो जिनके पास एक है वो परिसान नहीं होंगे कोई बात नहीं है पढ़ातों में रहा हूं ऐसे भी लेकिन जिनके पास संभव है वो जरूर करेंगे जिनके पास संभव है वो जरूर करेंगे जिनके पास एक है उनको कोई बात नहीं है चलो इसको लिख लो बस लगबग सारे सुत्र हो गए तो बच्चा अच्छा एक बात बताओ मैं एक पोल कर रहा हूं कमेंट बाक्स में आप लोग उसमें यस या नो करो मुझे लग रहा बहुत तेज बोल रहा हूं का एक मिनिट आप लोग सिर्फ यस या नो बोल दो आभी मैं एक पोलिंग में कुश्चन कर रहा हूं उसे देखो जल्दी से क्या आपके पास अभी देखो किसी के पास होगा मतलब आपके घर में कोई भी हो अगल बगल अभी कोई भी आपके अगल बगल है उसका मोबाइल लेके भी तूं कर सकते हो ठीक है देखो मैंने एक पोल किया आप लोग उसका जबाब दे दो फिर उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं आप लोग ओटिंग करते रहो और मुझे यह बताओ कि आपका जिला कौन सा है और मतलब कहां से पढ़ रहे हो जैसे आपकी कलास परियाग राज उत्तर परदेश से हो रही है आपकी कलास परियाग राज उत्तर परदेश से हो रही आप लोग कहां से हो यह नंबर में लिख दे रहा हूं जरूरी है बहुत इंप्वाटन्ट आप लोग इस पर वाट्सप पर वीडियो बना के भेजना जरूर अगर कोई है आपके अगल बगल में आपके मम्मी कोई दूसरा वीडियो चला यहिए जिसमें भण से पढ़ाया जा रहा हो मतलब बातचीटवाला नहीं महोल हो आप यह चीज करके भाजना ठीक है इसी वाटसप पर लisa mae ध्यान रहे है बातचीटवाला नहीं बेजना जो अभी बात करने हम इसको नहीं बेजना है तो मैं प कोई भी सिकायत है आप लोगों की तो आप बताओ ठीक है ठीक है बच्चे बहुत अच्छे तो बच्चे हमारे जो जुड़े हुए हैं पूरे देश से जुड़े हुए हैं दूर दूर से जुड़े हुए हैं तो सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैंने देख लिया आज मैं किसी का पड़ नहीं रहा हूं ठीक है किसी का नहीं पड़ रहा हूं ए Hundru अंप कि द missilesो कल बाज़े दो पार से कल बारा बझे दो पार से बेटा साम को चार बज़े तक आपका एक लाइब होगा मैं पूरे 4 गंटे का कम से कम एस वालों का इस चैनल पे हो तो आप लोग जरूर देखना और उसकी लिग्द्र पे भेज दिस एगी ठीक है ? उछ की लिंक आप narrative भेज देंगे अगता आप de ligram चेनल नहीं जौइन करें अए तो cheery gram पर Pima систем सर्च करके ज्वाइन कर लो पीटा ए नी करके यूकि शुब्सक्राइब पर pvr सबी कलासें आपको पीवीार Monsieur के पीवीड़ी टेली सठी करों निसनकोच तुमалась वीडियो मिलेगा उसमें सबस्ँंजाया गया टेली गराम क्या है पीवीयर स्टडी चैनल कैसे जौाइन करें क्या फायदा इसको करने का उस वीडियो में सब बतायेगा यूटूब पे सच कर लो किया लिखोगे यूटूब पे लिखोगे टेली गराम पीवियर स्टडी मिल जाएगा वीडियो सबसे उपर बहुत बहुत थैंक्यू फिर आज के लिए अगली कलास कल होगी ठीक है अगली कलास कल सुबह होगी और बेसिक मैत वाला वीडियो इस समय नहीं चल रहा है पंदरा अगस तक हमारी कोशी से फिर से चलाएंगे अभी नहीं चल रहा है ने तो पीवियर स्टडी लाबा चैनल पर रात नो बजे देखना हो सकता बेसिक वाला हो जाए